आज ना फ्रेंड्स जले हुए बर्तनों को क्लीन करना बताऊँगी। ऐसा होता है ना, कभी चाय बना रहे हैं, दूध बना रहे हैं, सब्ज़ी वगैरह, तो याद भूल जाते हैं, गैस चालू रहती है तो हमारी बर्तन है वो जल जाती है। सेम वही चीज़ मेरे साथ हुआ। आज चाय चढ़ाई और गैस बंद करना भूल गई, ये बुरी तरह से हमारा चल गया। चीनी चपत्ती सारी चीज़, तेज पत्ता भी देखिए इसमें चल गए। अब इसे छुड़ाने की बात है तो इसे छुड़ाने बैठेंगे तो घंटे दो घंटे लगेंगे। इसको जो मोटे लेयर थे ना उसे चम्मच से तो हमने निकाल दिया है, देख पा रहे होंगे चम्मच से निकाल दिया है। ये कितने ज़्यादा बुरी तरह से ये जले हुए हैं, इसे अगर हाथ से रगड़ेंगे तो आपको बहुत ही देर लगेगी। तो आज आपको ना बिना रगड़े बिना घिसे हुए आपको हाथ लगाने की कोई ज़रूरत ही नहीं, बहुत ही आसानी से किसी तरह से जले हुए वो अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। तो चलिए इसे साफ़ करके देखते हैं। पहले तो इसको जो मोटे वाले जल गए थे लेयर्स सारे हमने ऊपर जो तेज़ पत्ते थे, चाहे पत्ती जली हुई थी, सारे को हमने हटा दिया। उसके बाद गैस पे चढ़ा दिया पैन और इसमें उतना पानी डालना है जितना ये जला हुआ है। मान के चलिए आधा तो जला हुआ ही है बुरी तरह से। तो इसे पानी से डुबो दीजिए अच्छा, और गैस का फ्लेम है उसे हाई रख दीजिए। इसे में अच्छा से उबाल आने दीजिए। इसके साथ आपको डालना है एक चीज़, वो है विनेगर। विनेगर हर किसी के पास होता है, तो एक ढक्कन इसमें डालिए विनेगर। अगर नहीं हो तो भी मैं बताऊंगी कैसे ये साफ़ होगा। और इसी के साथ जाएगा बेकिंग सोडा, यानी खाने वाला सोडा, इसमें डाल दीजिए। आधा छोटा चम्मच हमने डाला है, बर्तन के हिसाब से डालिएगा, बर्तन ज़्यादा हो या पानी ज़्यादा हो तो ज़्यादा डालिएगा। और इसे अच्छे से इसमें घुमाकर मिक्स कर दीजिए। और इसी के साथ जाएगा इसमें डिटर्जेंट पाउडर यानी सरफ, जिससे हमने कपड़े साफ़ करते हैं ना रोज़, वही कोई भी सरफ हो आप उसको एक चम्मच ले लीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और इसे इस तरह से मिक्स करते हुए इसमें अच्छा सा उबाल लाना है। सरफ और बेकिंग सोडा जो डाला है ना और विनेगर, ये सारे को अच्छे से मिक्स होने दीजिए तीनों को, और अच्छे से इसमें उबाल आने दीजिए। बर्तन को बिल्कुल भी पूरा कभी मत भरिएगा, क्योंकि सरफ डाले हैं ना तो इसमें ढेर सारे ना बबल्स बन के तैयार हो जाएंगे, देखिए इस तरह से। और इसी तरह से आपको चलाते रहना है किसी भी चम्मच या कलछी की मदद से, ताकि जो जली हुई सतह है ना वो छोड़ सके। क्योंकि विनेगर है ना और बेकिंग सोडा डालने से क्या होता है, जो जले हुए होते हैं ना वो अपने आप ही छोड़ने लगते हैं, जिसकी वजह से हमें हाथ लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसे चार से पाँच मिनट हमने गैस पर ही इसे अच्छे से उबाल लिया है। देखिए अच्छे से ये छोड़ रहे हैं, जितने भी है ना जले हुए वो अच्छे से ही छोड़ेंगे। इससे क्या होगा ना कि देखिए इस प्रकार से इसे पानी को निकाल लेना है। कितनी गंदी पानी है जो इसमें से निकली है, पानी से फेंक दीजिए, बस दिखाने के लिए हमने आपको दिखाया है। और ये देखिए जी कितना अच्छा है जो चाय का पैन हमारा है ना वो क्लीन हो रहा है, देख सकते हैं आप। इसको बिना हाथ उत लगाए बिना रगड़े घिसे ये अच्छे से ही छोड़ देता है। ये सारी चीज़ों को मिलकर आप उबालेंगे तो अगर आपके पास टाइम होती तो दस मिनट के बाद छोड़ देंगे ना तो भी अच्छे से ही हो जाएगा। लेकिन अगर आपको जल्दबाजी में अगर साफ़ करना हो तो इसे आप चढ़ा दीजिए और पाँच मिनट तक इसे उबाल लीजिए। और ये देखिए थोड़ा सा जिससे भी आप धोते हैं ना बर्तन, उसे साफ़ कर लीजिए साबुन से या सरफ से या भीम से। अच्छे से इसे हमने थोड़ा सा स्क्रब कर लिया है, ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करना पड़ेगा। और इसे पानी से धो लीजिए। और ये मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना हद तक ये साफ़ हुआ है। इसे रगड़ना नहीं पड़ा है, ना ही आपको घंटों मेहनत करने की ज़रूरत है। तो देखिए कितने आसानी से जो जले हुए गंदे काले बर्तन थे ना, तो कितने अच्छे क्लीन हो जाते हैं, आप देख पा रहे होंगे। तो बाय the way कहीं मिस्टेक से अगर जल जाए तो आप इस तरह से आसानी से आप इसे छुड़ा सकते हो। कभी भी जलाता नहीं है बर्तन, मिस्टेक से कभी कभी हो जाता है। और ये देखिए हमारे पानी भी इसमें कितने क्लीन आ रहे हैं, आपको विश्वास नहीं हो कि कितने गंदे थे, जले हुए थे, काले थे, और ये इतने चमकदार बर्तन बनके तैयार हो गए। तो फ्रेंड्स मेरी ये टिप्स आपको कैसी लगी और मेरा ये तरीका आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कीजिएगा। और आपके साथ भी अगर ऐसा प्रॉब्लम हो जाता हो तो आप इस तरह से साफ़ कर सकते हैं, एकदम झटपट से साफ़ हो जाएंगे और आपको ज़्यादा हेड़क नहीं लेना, किसी के डांट नहीं सुनना पड़ेगा और झटपट से इस तरह से आप साफ़ कर सकते हैं। कोई भी बर्तन हो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाती है।
और एक चीज़ और, अगर विनेगर आपके पास नहीं हो तो आधा नींबू का रस होता है ना, उसको आप निचोड़ के ले लीजिएगा। विनेगर के जगह पे नींबू का जो जूस होता है ना, वो भी बहुत काम करता है। तो ये दोनों में से कोई भी चीज़ आप ले सकते हो, विनेगर या फिर नींबू का रस।
और फ्रेंड्स मेरे चैनल पे आप पहली बार आए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अच्छी अच्छी रेसिपी के लिए, टिप्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, thank you watch.